हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग सभी को। और मॉर्निंग का बज रहा है सात, तो बस सात बजे से ही हमने अपना रूटीन शुरू कर दिया है और मैं जा रही हूँ पौधों में पानी देने। तो आप सब लोग कैसे हैं बता दीजिएगा, मैं तो बहुत अच्छी हूँ और जो भी होगा मॉर्निंग से इवनिंग तक का रूटीन आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो बस यहाँ पर ये छोटे छोटे पौधे लगे हैं और अभी ग्रो ही कर रहे हैं, तो इनको क्या अभी टाइम टू टाइम पानी देंगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पर मैंने मिर्ची के पौधे और टमाटर के पौधे लगाए, साथ में गुलाब की कलमें लगाई थी, वो काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रही है। तो इनको मैं अभी काफ़ी ज़्यादा धूप होने लगी है तो सोच रही हूँ सुबह सुबह पानी दे दूँ तो ज़्यादा अच्छा है, तो इनको भी एनर्जी मिल जाएगी और धूप से लड़ने की ताकत मिल जाएगी। तो बस यहाँ पर मेरे जो सुबह मॉर्निंग में कपड़े धोए थे वो भी सुखा देती हूँ। और ब्लॉग कैसा लगता है ज़रूर बता दीजिएगा, अच्छा लगता हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लास्ट तक ब्लॉग में बने रहिएगा। तो बस यहाँ पर कपड़े सुखाकर और फिर मैं मिलती हूँ आप लोगों से। तो बस पूजा करके और मैं आ गई हूँ यहाँ पर लंच बनाने हैं। लंच और ब्रेकफास्ट दोनों ही समझ लीजिए ये, तो इसी को बच्चे ब्रेकफास्ट में भी कर लेंगे और लंच में भी यही खाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आलू को बॉईल होने के लिए रख दिया था, आलू अच्छे से बॉईल हो चुके थे। उसके बाद इसको ठंडे होने के लिए मैंने निकाल के रख दिया था बाहर और अब मैं छील लेती हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ आलू की ही कोई रेसिपी, तो आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी प्लीज़ व्लॉग में बने रहिएगा, रेसिपी देखिएगा कौन सी बना रही हूँ मैं, आप लोग को कैसी लगती है रेसिपी ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर सब आलू छील लेती हूँ मैं और आलू से बनाने वाली हूँ मैं आज आलू की कचौरी। तो आलू की कचौरी सभी को बहुत पसंद आती है, वैसे तो कचौरियाँ सभी को बहुत पसंद आती है, लेकिन मैं आज आलू से बना रही हूँ। तो यहाँ पर जो गेहूँ का आटा है ना, उससे मैं आलू की कचौरी बना रही हूँ। बहुत से लोग मैदे से बनाते हैं, जिस तरह से मूंग की दाल की कचौरी बनती है ना, वैसे वैसे ही बन रही है। बस यहाँ पर मैंने जो क्या है आ, मैदे का आटा ना लेके गेहूं का आटा लिया है और इसमें कोई मोयन वोयन नहीं डाला है, सीधे नमक डाल के सॉफ्ट आटा तैयार कर लिया है। उसके बाद आलू का मसाला मैंने तैयार करके, आलू के मसाले को भी मैंने भुना नहीं है। यहाँ पर मैंने हल्दी, नमक, सौंफ और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल के, हरा धनिया डाल के ये आलू का मसाला तैयार कर लिया अच्छे से मिक्स करके। इसको भुना नहीं है क्योंकि हम अधिकतर क्या फ्राई करते हैं तो क्या होता है कि कभी-कभी कचौरियाँ फूट जाती है, तो वैसे भी उसमें ऑयल कभी-कभी चला जाता है। लेकिन अभी मैं बहुत सेफ्टी से बना रही हूँ, कोशिश करूँगी कि एक भी कचौरी ना फूटे। तो वैसे भी कचौरी नहीं फूटी थी, हम ध्यान से बनाओ ना तो नहीं फूटती हैं। तो ये देखिए कैसी फूली फूली कचौरियाँ बन रही हैं। तो बस यहाँ पर गरम गरम कचौरियाँ दूँगी बच्चों को चाय के साथ में। तो यहाँ पर चाय के साथ में बच्चे आलू की कचौरी खाएंगे। उसके बाद जो थोड़े बहुत रह जाएगी ना उसको उन लोग सॉस के साथ खाएंगे लंच में। तो यहाँ पर देखिए चाय भी बन चुकी है, मैंने चाय भी साथ में ही बनाने के लिए रख दी थी। तो चाय और आलू की कचौरी दे देती हूँ बच्चों को खाने के लिए।
तो यहाँ पर ये कचौरियाँ बन के तैयार हो चुकी हैं, चाय भी बन गई है, तो बच्चों को दे देती हूँ खाने के लिए। आप लोग भी आ जाइए, बहुत ही यमी लगती है, टेस्टी लगती है आलू की कचौरियाँ। तो इस तरह से आप आलू के पराठे भी बना सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना है तो आप और थोड़ा पतला बेल के और आलू के पराठे बना लीजिए। लेकिन यहाँ पर आज बच्चों को आलू की कचौरी खानी थी, तो बस मैंने फटाफट आलू की कचौरी बना के उनको दे दी है। लंच में भी वो आलू की कचौरी ही खाएंगे, इसलिए मैं बना के रख देती हूँ, क्योंकि इसके बाद मुझे बहुत सारे काम हैं। अभी तो मेरी ढोलक की क्लास भी अटेंड नहीं कर पा रही हूँ मैं, और मुझे फिर मार्केट भी जाना है, मार्केट जाना है, साथ ही मुझे अनुष्का को कोचिंग छोड़ने भी जाना पड़ेगा चार बजे। तो यहाँ पर देखिए ये डिब्बे रखे हैं, खाली हो गए हैं, तो इनको मैं टांट पे रख देती हूँ। इनमें मैं गेहूँ भर के रखती हूँ और गेहूँ भर के मैं पलंग पेटी में रख देती हूँ, क्योंकि एक एक डिब्बा निकालना मुझे क्या रहता है, ईजी लगता है, और फिर ऊपर थर्ड फ्लोर पे लेके जाना पड़ता है ना, तो ये डिब्बे ईजीली चले जाते हैं। हाथ में अपन इसको कैसे भी उठा के ले जाओ, लेकिन अगर बोरी में भरते ना तो बहुत दिक्कत जाती है। तो इनमें पंद्रह पंद्रह किलो के डिब्बे हैं ये, इनमें मैं भर के रख देती हूँ गेहूँ। तो अभी खाली हो गए तो इनको मैं टांट पे रख देती हूँ। और काम तो सारे हो चुके हैं, बस ये एक्स्ट्रा काम है, इनको करते करते लाइट चली गई। तो कई बार लाइट गई है और लाइट के जाने की वजह से काम भी नहीं हो पाते हैं। तो बस यहाँ पर मैं है ना अनुष्का को जा रही हूँ कोचिंग छोड़ने, और अभी बज रहा है शाम का चार, तो चार बजे उसका कोचिंग का समय रहता है। उससे मैं बोलती हूँ थोड़ा जल्दी कर लिया करो, थोड़ा जल्दी चल जाओगे तो अच्छा रहता है। पाँच दस मिनट पहले जल्दी से जाके बैठ जाओ तो कोई हर्ज नहीं है उसमें। और फिर वो लेट हो जाती है ना, तो उस चक्कर में क्या होता है कि आ, कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट रहता है, बेसिक रहता है ना, वो छूट जाता है। तो मैं उससे वही बोल रही थी कि अब चलो जल्दी करो फटाफट। तो अभी तो मैं आपके साथ में वीडियो कोई शेयर नहीं कर पाऊँगी बाहर का। और उसको छोड़ के आने के बाद यहाँ पर मैंने देखिए गैस पे रख दिया है, एक तपेली में शुगर डाल के और पानी डाल दिया है, और एक तरफ बन गई हमारी चाय। तो बस चाय बन गई, चाय छान लेती हूँ। और यहाँ पर जो शुगर सिरप बना रही हूँ ना, ये मैं बना रही हूँ रसना पानी के लिए। तो मैं इसी तरह से शुगर सिरप बना के और फिर रसना पानी बनाती हूँ। थोड़ा सा मतलब शुगर को पानी के साथ में अच्छे से मेल्ट कर लेती हूँ, गर्म कर लेती हूँ, और जब अच्छे से मेल्ट हो जाती है शुगर सिरप शुगर, उसके बाद फिर उसको मैं थोड़ा ठंडा होने देती हूँ, उसके बाद रसना पानी मिलाती हूँ। तो यहाँ पर ये अच्छे से शुगर है ना मेल्ट हो चुकी है, तो गैस को ऑफ़ कर देती हूँ और चाय भी हमारी बन चुकी है, तो चाय पी लेते हैं। तो चाय पीने के बाद फिर मिलती हूँ मैं आप लोगों से और बताऊँगी रसना पानी किस तरह से बनाना है। तो चलिए आप लोग भी आ जाइए चाय पीने के लिए, गर्मा गर्म शाम की चाय। आज ग्रीन टी नहीं बनी है मेरी, और कभी-कभी मुझे ही आलस आ जाता है ग्रीन टी बनाने में। तो यहाँ पर बस चाय पी रहे हैं और चाय पीने के लिए देखिए काव्या है ना झाड़ू लगा रही। इसने क्या करा है कि जो सेव और परमल खाए हैं ना वो सभी दूर इसी सभी दूर फैला रखे हैं, दाने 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 दाने। तो मैं सो के उठ के आई ना तो मुझे देख के गुस्सा आया। मैंने कहा ये क्या कर रखा आपने, मैंने कहा आप झाड़ू आप ही लगाओगे। तो वो झाड़ू लगा के सारा कचरा उसने उठाया है। <laughs> और वो मटकी ना मैंने निकाली थी पानी भरने के लिए, लहसुन खाली हो गया था तो मैंने सोचा कि ये नई मटकी है, इसमें पानी भर के देख लूँगी, अगर ठंडा रहेगा तो ठीक है, नहीं तो शीतला सप्तमी पे नई मटकी लेते हैं तो उस समय फिर नई मटकी ले लूँगी। और यहाँ पर ये लहसुन सॉरी अदरक मैंने सुखा के रखा था तो इसी का मैं बना रही हूँ पाउडर। तो अदरक काफ़ी अच्छे से सूख चुका है और अभी बज रहा है शाम का साढ़े पाँच के आसपास हो रहा है। और अनुष्का को ही मुझे लेने जाना है कोचिंग। और यहाँ पर देखिए पानी का भी समय हो गया है, मॉर्निंग में पानी नहीं आया है पीने का, थोड़ा पानी का समय भी डिस्टर्ब हो रहा है बार बार, मतलब कभी आता है कभी नहीं आता है, एक दिन छोड़ के की बजाय दो दिन छोड़ के आ रहे हैं, तो बहुत दिक्कत जा रही है पानी की भी। तो यहाँ पर अभी पानी आने में टाइम है, नल आने में टाइम है, तो मैं सोच रही हूँ कि ये अदरक का पाउडर बना लेती हूँ। तो ये छोटा वाला मिक्सर का पॉट लिया मैंने, तो इसमें क्या पीस नहीं रहा था वो, और बार बार गर्म हो रहा था, तो मैंने सोचा कि शायद इमाम दस्ते में थोड़ा सा मैं बारीक कर लेती हूँ और तो शायद पिस जाएगा, क्योंकि ये जो अदरक है ना ये काफ़ी अच्छे से सूख चुका है, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं जाना चाहिए मुझे पीसने में, लेकिन फिर भी है ना पीस नहीं रहा था इसमें। फिर मैंने बड़ा ही पॉट ले लिया, मैंने कहा बड़े पॉट में जल्दी पीस भी जाएगा। और यहाँ पर मैं फटाफट ये जिंजर पाउडर बना लेती हूँ। ये दो किलो जिंजर थी जिसको मैंने धोकर कूट कर, इसका छिलका नहीं उतारा था, धोकर कूट कर और इसको मैंने धूप में सूखने के लिए रख दिया था। आप किसी भी कॉटन कपड़े से इसको ढक कर और अच्छी कड़क धूप में रख दीजिए सूखने के लिए, तो अच्छे से सूख जाएगा ना, उसके बाद इसका पाउडर ईजिली बन जाता है। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने पाउडर बना लिया है और इसमें से मैं हाफ है ना जीजू दीदी को दूंगी, क्योंकि हमने दोनों ने लिए है दो किलो अदरक, तो उसको सुखा के रख दी थी और अच्छे से सूख गई है। तो ये पाउडर है ना जब ऑफ सीज़न रहेगा ना उस समय काम आएगा। अभी तो अदरक आ रही है, जब तक अदरक आ रही है ना तब तक अदरक से काम चला लेंगे, और जब अदरक का सीज़न ख़त्म हो जाएगा, जब काफ़ी महंगी हो जाएगी ना, उस समय इस पाउडर को यूज़ में लेंगे हम लोग। तो बस यहाँ पर मैंने पाउडर के दो हिस्से कर दिए हैं, एक दीदी ले जाएगी, एक मैं ले लूँगी। और यहाँ पर ये पानी ठंडा हो चुका है रसना के लिए, तो मैं बस इसमें डाल देती हूँ ये रसना के जो पैकेट हैं वो खोल के डाल दिए हैं बस, और ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पर दीदी खड़े हैं तो मैं उन्हीं से बात कर रही हूँ, और ना बाहर से कुछ लाने की बात हो रही है खाने पीने के लिए, तो मैंने कहा साथ में वो भी बीमारी भी आएगी, मैंने कहा बाहर का खाएंगे तो, तो बस <laughs> उसी टॉपिक पर हमारी बात चल रही थी। तो बस कहा कि कुछ नहीं होता है बाहर का खाने से, मैंने कहा चलो ठीक है कभी कभी तो खा सकते हैं। तो बस वही बाहर के खाने में देखते हैं क्या लेके आना है हम लोगों को। और यहाँ पर रसना पानी बन गया है तो बस मैंने उसको रख दिया है, और यहाँ पर मैं हो गई हूँ अनुष्का को लाने के लिए रेडी। तो यहाँ पर मैं ये फेस कवर कर लेती हूँ अच्छे से, और मास्क नहीं लगा रही हूँ अभी, फेस कवर कर रही हूँ। और बालों में हेयर ऑयलिंग भी करना है मुझे, बालों को वॉश करना है, मेहंदी लगाई ना उसके बाद से बॉल वॉश हेयर वॉश नहीं करे हैं मैंने। तो बस यहाँ पर देखिए फेस अच्छे से कवर कर लिया है। तो चलिए चलते हैं अनुष्का को लेने, और उसके बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ और क्या क्या लेके आने वाली हूँ खाने में ये भी देख लीजिएगा आप लोग। तो चलिए चलते हैं।
और यहाँ पर मैं अनुष्का को कोचिंग से लाने के बाद उसके पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो के लिए रुक गई थी, तो काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी और सर ने बोला था कि पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो खिंचवा के उनको दे देंगे ताकि जो बच्चे टॉपर में आएंगे, टॉप करेंगे, उनके फ़ोटो वो छपवाएंगे। इससे क्या होता है, कोचिंग का भी नाम होता है, उनको मतलब एक लगता है ना कि हमारे यहाँ से इतने बच्चे निकले हैं, तो बस वही प्रोसेस करेंगे वो। तो फ़ोटो खिंचवा के उसके बाद हम लोग चौपाटी चले गए थे। चौपाटी से मैंने लिया था मंचूरियन और नूडल्स, तो बस यही मंचूरियन और नूडल्स ही खाएंगे। मतलब इतना घर में बनाने के बाद भी बाहर की थोड़ी लगती है बच्चों की चाहत खाने की, तो बस लेके आ गई थी मैं, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं लेके आई थी। उसके बाद मैंने अपने लिए तो रोटी और सब्ज़ी बनाई थी और हाउ टू मेक के लिए जो रेसिपी बनाई थी वो खाई थी। तो बस आज का व्लॉग एंड करेंगे, फिर मिलते हैं नए व्लॉग में नए रूटीन के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।